jee mains में न्यूमेरिकल वैल्यू में ऑप्शंस घटेगा। अब 10 की जगह पाँच सवाल, NEET में लौट सकता है पुराना पैटर्न। jee advanced की कट ऑफ पर ज़्यादा असर नहीं। दोस्तों नमस्कार, नए हैं तो मेरा चैनल को लाइक शेयर कीजिए। आज का बिग अपडेट jee mains को लेके है, इसमें क्या क्या परिवर्तन हुआ है टोटल एक एक करके हम लोग डिटेल जानेंगे। वीडियो में अंत तक बने रहिए। सिलेबस एनसीईआरटी से कवर करें स्टूडेंट, नेगेटिव मार्किंग पर स्पष्टता नहीं है। जेईई मेन में न्यूमेरिकल वैल्यू में से ऑप्शन हटेगा, अब 10 की जगह पाँच सवाल सब हल करने होंगे। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी साल 2025 के जेईई मेंस को प्री कोविड के पैटर्न पर आयोजित करेगा। साल 2025 में होने वाले जेईई मेंस के सेक्शन बी ऑप्शन अब खत्म कर दिया गया है। साल 21 में से लेकर 24 तक के जेईई मेन के सेक्शन बी में कुल 10 सवालों में 5 सवाल हल करने होते थे। अब साल 2025 में 5 सवाल ही पूछे जाएंगे और छात्रों को 5 ही सवाल हल करने होंगे। सेक्शन बी में न्यूमेरिकल वैल्यू, इंटीजर टाइप या आधारित सवाल पूछे जाएंगे। दरअसल चॉइस हटाने का सबसे बड़ा असर एवरेज स्टूडेंट पर आएगा। टॉपर्स इस बदलाव से अधिक प्रभावित नहीं होंगे। इस बदलाव से 10 में 5 सवालों का चयन करने में छात्रों का समय बर्बाद नहीं होगा। दूसरी तरफ अब छात्रों को पूरा सिलेबस ही पढ़कर जाना होगा। 15 से तीस हजार रैंक वाले छात्र इसमें प्रभावित होंगे। इसे इसी वजह से नीचे ही रैंक पर कंपटीशन बढ़ जाएगा। वहीं सौ फीसदी अंक हासिल करने वाले छात्रों को अब और भी एक्यूरेसी के साथ सवालों को हल करना पड़ेगा। न्यूमेरिक वैल्यू के सवाल जेईई एडवांस में अहम भूमिका निभाने निभाते हैं। इसी वजह से जेईई मेंस एक में अच्छा स्कोर करने वाले भी इन सवालों को प्रैक्टिस के लिए जेईई मेन दो भी देते हैं। NEET में लौट सक, लौट सकता है पुराना पैटर्न। इस बदलाव के बाद अब NEET भी पुराने पैटर्न पर लौट सकता है। NEET में पहले एक सौ अस्सी सवाल पूछे जाते थे। कोविड के दौरान सवालों की संख्या को बढ़ाकर 200 कर दिया गया था, लेकिन छात्रों को एक सौ अस्सी सवाल ही हल करने होते थे। हालांकि सवालों को पढ़ने के लिए NEET में अतिरिक्त समय भी दिया गया था। अब मेन के पुराने पैटर्न पर लौटने के बाद NEET में बदलाव की संभावना लग रही है। यानी जेईई मेन में बदलाव हो रहा है तो NEET में भी बदलाव हो जाएगा। jee advanced की कट ऑफ पर ज़्यादा असर नहीं। परीक्षा के पैटर्न में परिवर्तन किए जाने के बाद छात्रों का सबसे बड़ा सवाल है कि jee advanced की कट ऑफ पर कितना असर होगा। इस बारे में विशेषज्ञों का कहना है कि jee advanced की कट ऑफ में बहुत अधिक अंतर नहीं होने वाला है। हालांकि कट ऑफ कुछ ही नंबर कम हो सकता है। जेईई मेन क्लियर करने के बाद छात्र jee advanced के लिए एलिजिबल होता है। गौरतलब है कि जेईई मेन के स्कोर पर करीब ढाई लाख स्टूडेंट को एडवांस देने का अवसर मिलता है। तो दोस्तों ये था आज का बहुत बड़ा बिग अपडेट। नहीं है तो चैनल को लाइक शेयर कीजिए। नए नए अपडेट के लिए मेरा चैनल देखते रहिए। जय हिंद, जोहार झारखंड।